हर्याना में लगातार हो रही बारिश ने किसानों की उमीदों पर पानी फेड दिया है शरिवार को बे मोसमी भारी बारिश व ओला विष्टी किसानों के लिए आफ़त बन गई है खेतों में बिची गेहों की फसली बरबाद होने के कागार पर पहुँचने से किसानों की चिंता की लकीरे बढ़ती जा रही है वहीं शेयर के मुखे बाजार सहीत अन्य स्थानों पर बरसात का पानी भर गया है बारिश के कारण निर्माना धिन करनाल कैथल सडक पर यातायात सेवा भी परभावित रही वहीं यातरियों को कई घंटे खड़े होकर बसों का इंतजार करना पड़ा पुरानी अनासमंडी के पास बरसात के कारण जल भराव हो गया वही करनाल के साथ साथ तरावडी में भी भारी वारिश के साथ ओला विष्टी हुई किसानों ने बताया कि मूसलाधार बारिश के साथ ओला विष्टी किसानों की कमर तोड़ कर रख दी है इसके साथ ही खेतों में खड़ी गेहूं की फसल गिर गई और पानी में डूब गई है जिससे किसानों की छे महा की फसल बरबाद होने से किसानों की कमर तोड़ती है जिसकारण से गेहूं की अगेती वो पिछेती फसल अधिक प्रभावित हुई है किसानों ने सरकार से मांग की है कि खराब हुई फसली की जल से जल गिर्दावरी करवा कर मुआवजा दिया जाए निसिंग से समधाता अशोक वर्बा की रिपोर्ट अशोक पुल्च गर्णा नाइजो !